Very very good morning to all of you. तो आज आपका प्रिंसिपल ऑफ micro economics की आज आपकी लास्ट क्लास है। दो टॉपिक बस आपकी क्लास में आज बचे हुए हैं और यहाँ पर आपका सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए पहले हम अपने सिलेबस को कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे के दस दिनों की हम स्ट्रेटेजी को समझेंगे, किस तरीके से हम फुल स्कोर की तरफ आगे बढ़ें। और उन स्टूडेंट्स के लिए भी जो कि अभी इन सात दिनों में पढ़ाई अपनी शुरू करेंगे, तीन तारीख के बाद पढ़ाई शुरू करेंगे, वो किस तरीके से एग्जाम में जो है सिक्सटी परसेंट तक स्कोर किस तरीके से वो अचीव हो पाएगा उनका, इन सभी बातों पर, इन सभी स्ट्रेटजी पर चर्चा करूँगा। लेकिन पहले सबसे पहले हम अपने सिलेबस को कंप्लीट करते हैं। अब मेरा क्वेश्चन ये है, सबसे पहले कुछ बातें आप समझ पाएं, अगर आप नहीं समझ पाए तो उन बातों को मैं एक बार आपको रिपीट कर देता हूं, जरा उस बातों को समझना जरूरी है। पांच मिनट का समय दीजिए, थोड़ा सा रिवीजन ले लीजिए, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्या मार्केट चैप्टर हमारा कोस्ट मैंने कल वाइंड अप कर दिया था। मार्केट के अंदर मैंने ऑलरेडी कुछ प्रॉपर्टीज समझा दी है। मार्केट के अंदर जो है अब मेरे कुछ दो क्वेश्चन रह गए थे, वो दो क्वेश्चन मैं आज ले रहा हूं, बट पहले कुछ बातें समझ आइए। देखिए जी, बात करते हैं प्राइस की। तो प्राइस की अगर मैं बात करूं तो अगर आप परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में हैं, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में है, तो वहां का प्रोडक्ट ऑलरेडी बहुत मिनिमम मार्जिन पे बिक रहा होता है। तो यहां पर प्राइस में कमी कर करके क्वांटिटी को नहीं बेचा जाता है। आप परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के प्रोडक्ट को देख लीजिएगा, आप दो पेप्सी पी लीजिए या पांच पेप्सी पी लीजिए, यहाँ पर वो सवाल नहीं उठता है कि सर हम ज़्यादा ले रहे हैं तो थोड़ा सस्ता कर दें। आप खुद ही नहीं बोलोगे क्योंकि आपको मालूम है बोलने कोई फायदा नहीं है, यहाँ पर प्राइस कांस्टेंट रहता है, प्राइस में कोई चेंजेस नहीं आते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ किसकी, मैं बात कर रहा हूँ परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की। तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में सबसे पहले मैं प्राइस की बात कर लेता हूँ। प्राइस मान लीजिए क्या है, पाँच रुपए है। क्लियर है। अब बात करते हैं क्वांटिटी की। चाहे क्वांटिटी आप एक लो, अगर आप दो क्वांटिटी लोगे तो भी प्राइस आपको पाँच ही मिलेगा, अगर आप तीन क्वांटिटी लेंगे तो भी आपका प्राइस पाँच, अगर आप चार लेंगे तब भी प्राइस पाँच, और अगर आप पाँच लेंगे तो तब भी प्राइस आपका क्या रहेगा, पाँच रहेगा। प्राइस का मतलब ये होता है कि एक यूनिट की कीमत, नहीं कल छः बजे क्लासेस नहीं हुई थी। प्राइस का मतलब क्या है कि एक यूनिट की कीमत, एक यूनिट की कीमत कितनी है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम प्राइस बोलेंगे। अब बात करते हैं हम रिवेन्यू। रिवेन्यू का मतलब क्या होता है, जैसे आप कभी दुकान पे बैठे होंगे, नहीं बैठे तो आपने अपने दोस्त यार किसी को दुकान में बैठे हुए देखा है, सुबह से शाम तक बेच करके शाम को जितना पैसा इकट्ठा होता है उसके पास में, वो उसका रिवेन्यू होता है। रिवेन्यू मतलब प्रॉफिट नहीं है।
अगर आपकी दुकान है और अगर आप एक पार्ले बेच देते हैं तो आपको कस्टमर पाँच रुपये दे देगा। पाँच रुपये आपका रेवेन्यू है, बट पाँच रुपये आपका प्रॉफिट नहीं है, क्योंकि आपको, आपने खुद भी तो खरीद के लाए थे, उसको आपको पीछे भी पास करना पड़ेगा उसको। मेरी बात आप समझने की कोशिश कीजिए। तो रिवेन्यू का तो मतलब होता है कितना पैसा चीज बेचा, टोटल कितना पैसा आपके हाथ आ गया, हाथ में आया है। बट प्रॉफिट का मतलब होता है कितना आपका बच गया है, कितना आपके जेब में आया है, कितना आप खर्च कर सकते हो उसमें से। तो मैं रिवेन्यू की बात कर रहा हूं, तो रिवेन्यू अगर एक पाँच रुपए का है तो कितने रुपए आए, पाँच रुपए। और पाँच रुपए का एक और दो क्वांटिटी लोगे तो कितने रुपए हाथ आएंगे, दस रुपए। और यहाँ पर पंद्रह रुपए और इस तरीके से बीस और इस तरीके से पच्चीस। इसे हम टोटल रिवेन्यू कहते हैं, जो प्राइस इंटू क्वांटिटी आता है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? और इसके बाद जो है रिवेन्यू आपके पास में आ गया, तो आप यहाँ पर एवरेज रिवेन्यू, एवरेज रिवेन्यू का मतलब ये हो गया अब तक जितना पैसा आपके हाथ में आया है और जितनी क्वांटिटी को सेल करके आया उस क्वांटिटी में डिवाइड कर दो, ईच क्वांटिटी पर कितना आपका शेयर में आया है, बराबर बराबर बांटेंगे तो, तो आपके पास में पाँच, एक पे बांटोगे तो कितना आएगा आपके पास में पाँच, और दस को दो पे बांटोगे तो कितना आएगा आपके पास में पाँच, पंद्रह को तीन में बांटोगे तो कितना आएगा आपके पास में पाँच, और बीस को चार पे बांटोगे तो पाँच, और पच्चीस को पाँच पे बांटोगे पच्चीस रुपए पाँच को यूनिट पे तो पाँच। ये एवरेज रिवेन्यू होता है। और आपके पास है मार्जिनल रिवेन्यू क्या होता है मेरे बच्चे? मार्जिनल रिवेन्यू का मतलब होता है कि एक एडिशनल यूनिट को सेल करने से उस एडिशनल यूनिट पर कितने पैसे आपको मिले, उसे हम बोलते हैं क्या? उसको हम बोलते हैं मार्जिनल रिवेन्यू। तो मार्जिनल रिवेन्यू में अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको क्या देखने को मिलेगा? मार्जिनल रिवेन्यू आपके पास में पहले पे तो आपके पास में सेम ही रहता है, और आगे आप देखेंगे तो कितना मिला आपको, आपको पाँच मिला, और आगे देखेंगे तो क्या मिला आपको पाँच, और आगे देखेंगे तो क्या मिला आपको पाँच, और आगे देखेंगे तो क्या मिला आपको पाँच। ये क्या है आपका? ये आपके पास में अलीना क्या है ये आपके पास में मार्जिन रिवेन्यू। अब आप यहां पर कुछ बातों को समझने की कोशिश कीजिए, वो ये कि जो आपके पास में प्राइस है, एवरेज रिवेन्यू है और मार्जिन रिवेन्यू है, तीनों के तीनों क्या हैं, तीनों के तीनों क्या हैं, इक्वल ही है। आप इस बात को जरा समझिए, कॉलम को आप जरा कंपेयर करके देखें, तीनों के तीनों इक्वल है। इसलिए परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में आप देखेंगे प्राइस आपका कांस्टेंट है, तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में जो प्राइस कर्व होता है वही आपका मार्जिनल रिवेन्यू कर्व होता है, वही आपका एवरेज रिवेन्यू कर्व होता है। इस बात को जरा समझिएगा। तो अगर मैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की यहाँ पर बात करूं, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की अगर मैं बात करता हूं।
हम्म। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर अगर आप देखें तो आपके पास में प्राइस कर्व कैसा रहेगा, कुछ इस तरीके का आपका प्राइस कर्व रहेगा। ये ओरिजिन है, ये आपके पास में क्या है, वाई एक्सिस है, ये आपके पास में क्या है, एक्स एक्सिस है, और ये आपके पास में प्राइस कर्व है। इसी को आप क्या बोल सकते हैं, एम आर बोल सकते हैं, और इसी को आप क्या बोल सकते हैं, इसी को आप ए आर बोलेंगे। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में थोड़ा सा वो मिट गया है, बट कोई बात नहीं। क्या बोलेंगे इसको आप, इसको आप एम आर ए आर, और यही प्राइस कर्व है आपका, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में ये प्राइस कर्व है आपका, ये बता रहा है आपका एम आर का कितना लेवल है और ए आर का कितना लेवल है। और आप क्या क्वांटिटी को बढ़ाएंगे तब भी यही रहेगा प्राइस, क्वांटिटी कम करेंगे तब भी प्राइस रहेगा। क्लियर है सर? ए आर और एम आर कैसे आया? एलिना जी ए आर कैसे आता है? ए आर आता है आपका, मैंने बताया ना भाई आपका टी आर, टोटल रिवेन्यू को अपने क्वांटिटी में डिवाइड कर दोगे तो आपके पास में ए आर आ जाएगा। तो total revenue divided by quantity करेंगे, total revenue divided by quantity करेंगे। ए आर का मतलब होता है एवरेज रिवेन्यू। एवरेज रिवेन्यू का मतलब होता है कि जितना भी पैसा मैंने पास में आया है और जितनी क्वांटिटी बेचा है उन क्वांटिटी पर इक्वली शेयर कर दो तो ईच क्वांटिटी से कितना आएगा। इसलिए इसका फार्मूला आपका बनता है टी आर बाई क्वांटिटी। और एम आर होता है कि एक एक्स्ट्रा यूनिट को बेचने से आपको कितना एडिशन हुआ या फिर एक एक्स्ट्रा यूनिट को कितने में बेच रहे हो, वो हमारा एम आर होता है। तो हर नेक्स्ट यूनिट को हम पाँच रुपये में ही बेच रहे हैं, तो इसलिए मेरा एम आर क्या है, पाँच पाँच है। मार्जिनल एवरेज मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब होता है कि एक यूनिट पर कितना, एक यूनिट को जो बेचा है मैंने अभी रिसेंट में, उस पर कितना पैसा है, मार्जिनल रेवेन्यू होगा। अब बेटा एक बात ध्यान रखिएगा, अब मैं बात कर रहा हूं यहां पर किस चीज की, यहां पर मैं बात कर रहा हूं एक फर्म के इक्विलिब्रियम की। बात एक फर्म के इक्विलिब्रियम की कर रहा हूं तो फर्म इक्विलिब्रियम क्या होता है, जब किसी भी प्रोड्यूसर को मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न होता है, जब किसी प्रोड्यूसर को यह रियलाइज होता है कि ये वो सिचुएशन है जहां पर इससे ज्यादा उसको प्रॉफिट अब आगे कभी मिल ही नहीं सकता है, तो वो आगे स्टॉप कर देता है, आगे वो बढ़ना पसंद नहीं करता है, उस सिचुएशन को एंजॉय करता है। कि कोई भी प्रोड्यूसर हो, आप ही एक प्रोड्यूसर हैं और आपको पता चल जाए कि भैया ये जो जितनी क्वांटिटी इस समय आप प्रोड्यूस कर रहे हो ये आपका टोटल प्रॉफिट को मैक्सिमम कर रहा है। इसके बाद अगर आपने एक एक्स्ट्रा यूनिट का भी प्रोडक्शन करा तो आपका प्रॉफिट जितना आ जाए उससे कम हो जाएगा, इससे पीछे में आपका प्रॉफिट आज से कंपेरेटिवली कम ही रहेगा। तो ये सिचुएशन वो है जहां पर आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा है, तो आप उस सिचुएशन को मेंटेन रखना चाहेंगे, उस सिचुएशन में बने रहना चाहेंगे और आप अपने मैक्सिमम प्रॉफिट को आप एंजॉय करेंगे। वही सिचुएशन एक प्रोड्यूसर का इक्विलिब्रियम सिचुएशन होता है। अब सवाल यह है कि सर ये बात तो समझ में आ गया कि maximum profit means producer equilibrium, but कहां पर एक प्रोड्यूसर को मैक्सिमम प्रॉफिट होता है, कहां पर, किस सिचुएशन पर? तो बेटा प्रॉफिट की बात अगर मैं करूं तो जरा पहले प्रॉफिट की बात करने से पहले मेरी एक बात समझ लीजिएगा। एक पार्ले में पांच रुपए में मैंने बेचा, ये मेरा रेवेन्यू है। देखिए मैं खुद खरीद के लाया था ना उसको, क्या पांच रुपए का प्रॉफिट है मुझे? नहीं, मैं खुद उसको खरीद के मतलब मान लीजिए मैं साढ़े चार रुपए में लाया। अब बताइए मैंने साढ़े चार में मैं खरीद कर लाया और पांच रुपए मैंने बेचा, मुझे प्रॉफिट कितने का हुआ ये बताइए। तो अब आप बताएंगे सर आपको पचास पैसे का यहाँ पर क्या हुआ, पचास पैसे का आपको यहाँ पर प्रॉफिट हो गया। तो बेटा प्रॉफिट बताने के लिए दो चीज़ों का पता होना बड़ा जरूरी है। वो दो चीज़ें क्या क्या हैं, एक रेवेन्यू और एक कॉस्ट। तो यहाँ पर मैं एक प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम की बात कर रहा हूँ, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने की बात कर रहा हूँ। तो प्रॉफिट तो जब आएगा जब आपके पास में पहले दो चीज़ें हों, एक रेवेन्यू और एक कॉस्ट। मेरी बात समझे, क्लियर है? तो रेवेन्यू का डायग्राम तो मैंने बना दिया, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में मार्जिनल रेवेन्यू कैसा बनता है। बात करते हैं कॉस्ट। जब रेवेन्यू कॉस्ट दोनों होगा कंपेयर करके हम प्रॉफिट के बारे में पता लगाएंगे, ठीक है जी। तो यहां पर आप देखेंगे ये आपके पास में क्या आ गया, ये आपके पास में मार्जिनल कॉस्ट आ गया। मैंने पहले भी इस बात को चर्चा में लेकर आया था, लेकिन मैं रिपीट कर देता हूं, इससे कुछ हर्ज नहीं जाएगा। देखिएगा, अब ऐसा कहते हैं जो किताबों में लिखा हुआ है बिल्कुल सही लिखा हुआ है, मैं इसको चैलेंज नहीं कर रहा हूं, बट फिर भी जो कहते हैं वो सुनिएगा। कहते हैं प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम कहां पर होता है, जहां पर मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल्स टू क्या हो जाए, मार्जिनल कॉस्ट हो जाए। यहां प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में होता है। तो जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको बुक में पढ़ा था तो मेरे दिमाग में एक सवाल सबसे पहले, दो सवाल आए थे। एक सवाल तो मेरे दिमाग में सबसे पहले ये आया था कि एक तो पॉइंट यहाँ पर मान लीजिए पी पॉइंट पर, पी पॉइंट पर देखेंगे मेरे पास में कि मेरे पास में कॉस्ट का क्या लेवल है। खैर अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये मेरा कॉस्ट कर्व है, तो कॉस्ट का लेवल यहाँ पर है और मार्जिनल रेवेन्यू ऊपर है। बट पी पॉइंट पर जो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू है वो ये रहा और मेरा जो कॉस्ट कर्व को टच करके यहाँ आ रहा है, दोनों का लेवल क्या है, दोनों का अमाउंट सेम है। एक तो पी पॉइंट पर मार्जिनल रेवेन्यू एंड आपका मार्जिनल कॉस्ट इक्वल है और एक आपके पास में ई पॉइंट पर भी marginal revenue and marginal cost equal है। तो दोनों पॉइंट पर आपके पास है marginal revenue and marginal cost equal है। तो सबसे पहला सवाल तो माइंड में यही आया था कि पी पॉइंट पर इक्विलिब्रियम होगा या ई पॉइंट पर इक्विलिब्रियम होगा, पहली बात ये। तो उससे भी पहले एक सवाल मेरे दिमाग में ये आया कि marginal revenue equals to marginal cost. Marginal revenue का मतलब होता है कि एक एडिशनल यूनिट को बेचा है मैंने, उसको कितने रुपए में मैंने बेचा है, कितने रुपए उससे मुझे मिले हैं, वो मार्जिनल रेवेन्यू है। मार्जिनल कॉस्ट का मतलब क्या है कि एक एडिशनल यूनिट को मैंने कितने रुपए में बनाया है, उसको बनाने में कितना खर्चा आया। और जब marginal revenue equals to marginal cost आ जाएगा, इसका मतलब ये रहेगा कि ये जो अभी यूनिट मैं बेच रहा हूं इसको मैंने जितने में बनाया, इस पर जितना खर्चा आया, इस पर जो मार्जिनल कॉस्ट आया और इसको जो बेचने पर जो मुझे मार्जिनल रेवेन्यू आया, दोनों बराबर है। इसका मतलब है इसको जितने बनाया उतने ही बेच दिया, तो इस पे प्रॉफिट तो जीरो है, इस पे प्रॉफिट तो जीरो है। तो प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम के लिए कंडीशन ये है कि प्रॉफिट आपका क्या होना चाहिए, प्रॉफिट आपका मैक्सिमाइज होना चाहिए, मैक्सिमम प्रॉफिट होना चाहिए। पर इस सिचुएशन में मुझे ये नजर आ रहा है कि आपका जो प्रॉफिट है वो क्या है, वो तो जीरो है। तो दिमाग में एक सवाल आया, यार ये क्या बात हुई, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम के बारे में तो ये पढ़ा है कि भैया प्रॉफिट मैक्सिमाइज होना चाहिए, लेकिन सिचुएशन और कंडीशन जो बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं marginal revenue equals to marginal cost, तो इस सिचुएशन में तो प्रॉफिट जीरो हो गया। ये सवाल मेरे दिमाग में सबसे पहले एक बार आया था। क्लियर है? तो इस सवाल में फिर आप इस सवाल के जवाब में मैं एक एग्जांपल लेता हूं। चलिए, आपकी एक दुकान है, आप सुबह से लेकर शाम तक आप समोसे बेचे जा रहे हैं, बेचे जा रहे हैं, बेचे जा रहे हैं, बेचे जा रहे हैं। रात को शट डाउन करते टाइम पर, शटर डाउन लगाते समय पर, आप उसको दुकान को बंद करते समय पर एक समोसा आप बेच रहे थे, उसको जितने रुपए बनाने में लगा आपने उस लास्ट वाले समोसे को आपने उतने रुपए में बेच दिया। तो आखिरी समोसे पे कितना कमाया आपने, बताओ कितना कमाया? आखिरी समोसे पर आपने कुछ नहीं कमाया, जीरो कमाया। तो क्या पूरे दिन की कमाई जीरो हो जाएगी एक यूनिट पर? तो आपका मेरे बेटे यहां पर प्रॉफिट अगर आप सोच रहे हैं, अगर आप प्रॉफिट सोच रहे हैं कि जीरो है, तो ये आपकी गलतफहमी है, प्रॉफिट जीरो नहीं है बच्चे, मार्जिनल प्रॉफिट जीरो है। मेरी बात को समझिएगा, क्या मार्जिनल प्रॉफिट जीरो है इस सिचुएशन में? क्लियर है? जो यूनिट आपने बेचा उस पर प्रॉफिट जीरो है, बट इसका मतलब टोटल प्रॉफिट जीरो है ऐसा नहीं है। क्लियर है? तो यहां पर आप देखिएगा शुरुआत कहां पे होती है आपकी, उस बात को भी समझिए। यहां पर आप देख रहे हैं कि जो यूनिट आपने जितने बनाए उसको उतने में बेचा, कुछ भी कमाया नहीं, लेकिन आप निराश और हताश नहीं होंगे, आप आगे अपना प्रोडक्शन करोगे, इसके बाद भी आप अपना प्रोडक्शन आगे करना पसंद करोगे। क्यों? आगे क्या नजर आ रहा है? आगे आपको प्राइस, अगर आपने आगे प्रोडक्शन करा तो आगे क्या नजर आ रहा है? क्यू वन प्रोडक्शन करा तो क्या नजर आ रहा है? क्यू वन पर आपका कॉस्ट कितना आएगा, क्यू वन पर मार्जिनल कॉस्ट कितना आएगा, और क्यू पर, क्यू वन पर आपका जो है प्राइस मार्जिनल रिवेन्यू कितना आएगा, मार्जिनल रिवेन्यू तो सेम ही रहेगा। तो आप देखिएगा अगले यूनिट को जितने में बना रहे हो उससे ज्यादा में बेच रहे हो, तो आगे आपको नजर आ रहा है कि marginal revenue is greater than marginal cost, जितने में बन रहा है उससे ज्यादा में बेचा जा रहा है, तो अगले इकाइयों से आपको लाभ होने लग जाएगा। इसलिए आप अपने व्यवसाय में आप उत्पादन को अपना बढ़ाएंगे, आप प्रोडक्शन को कंटिन्यू करेंगे, आप एक और यूनिट का प्रोडक्शन करेंगे तो भाई साहब आप बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। चांस आप कहां मिस करेंगे? ये कॉस्ट आपका आ रहा है और ये आपके पास में आप पैसा आ रहा है, तो इस पे भी प्रॉफिट हुआ, तो ये प्रॉफिट इतना हुआ, फिर प्रॉफिट आपको इतना हुआ, आगे और प्रोडक्शन करेंगे तो ये कॉस्ट और फिर ये आपका प्रॉफिट, तो फिर आपका ये प्रॉफिट हुआ, आगे फिर प्रोडक्शन करेंगे तो ये कॉस्ट और फिर आपका ये प्रो-, ये आपका पैसा, ये प्रॉफिट इतना हुआ। इस तरीके से हर एक यूनिट का प्रोडक्शन करते चले जाओगे और आप जो है हर यूनिट के प्रॉफिट को एंजॉय करते हुए चले जाओगे।
क्लियर है? और एक समय ऐसा आएगा, यहां पर, यहां पर क्यों रुकोगे आप बताओ? यहां पर रुकने का मतलब क्या है आपका? क्योंकि अगर आप आगे प्रोडक्शन करा तो आपके पास में क्या आएगा कि आपके पास में और प्रॉफिट आएगा। मेरी बात समझे, ये कॉस्ट और प्रॉफिट। तो क्यों रुकोगे यहां पर, या क्यों रुकोगे यहां पर, क्यों रुकोगे आप यहां पर जब आपको आगे प्रोडक्शन करने पर कॉस्ट कम रेवेन्यू ज्यादा, तो आगे भी आपको ईच यूनिट पर आपको प्रॉफिट मिलता जा रहा है, तो क्यों रुकोगे यहां पर? जब तक आपकी आत्मा को शांति नहीं मिलेगी, जब तक आपका प्रॉफिट मिलना बंद ना हो जाए। यहां पर आकर के आप बोलोगे भैया अब इसके आगे अगर हम गए, सारा प्रॉफिट हम झोले में इकट्ठा करते हुए चले आए, सारा प्रॉफिट इकट्ठा करते चले आए, अब आगे बढ़ गए ना, लेने के देने हो जाएंगे, क्योंकि आगे रेवेन्यू यही है, कॉस्ट ऊपर चला गया है। एक समय के बाद जब प्रोडक्शन करते हो तो कॉस्ट आपका बढ़ने लग जाता है, तो कॉस्ट ऊपर चला गया, आगे नुकसान होगा। हाँ जोड़ लोगे प्रभु, जितना अब तक मैंने कमाया है, जितना मैंने झोली में प्रॉफिट बढ़ाया है, बढ़ा है, वो मेरा मैक्सिमम है, अब मैं इसके आगे और नहीं काम करूंगा। इसलिए जहां पर आपके margin revenue margin cost equal होता है, वहां पर एक क्या होता है, मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल्स टू जब मार्जिनल कॉस्ट होता है तो यहां पर क्या होता है आपका, मैं पीछे एक बार, मैं फिर से पीछे एक बार बता रिपीट कर देता हूं आपको कि derivation of short run supply curve आप किस तरीके से बनाएंगे। देखिए जरा, आप यहां पर डेरिवेशन शॉर्ट, इस बात को रिपीट कर देता हूं, देखिएगा क्या है आपके पास पे, ओरिजिन है, वाई एक्सिस है एंड क्वांटिटी है आपके पास में एक्स एक्सिस पर, और एक आपके पास में marginal revenue and marginal cost आपका परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है। क्यों होता है इसके पीछे रीजन मैं दे चुका हूँ। मार्जिनल रिवेन्यू है और आपको पता है कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम के लिए क्या होता है, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम कहाँ पर होगा, जहाँ पर आपका marginal revenue marginal cost equal होगा वहाँ पर प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा, ई पॉइंट। तो कितनी क्वांटिटी सेल हो रही है, क्यू। अब आप बताइए जरा, अगर मान लीजिए परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में प्राइस बढ़ जाए, क्योंकि भैया परफेक्ट कंपटीशन की भी प्राइस हमेशा कसम खा के नहीं रहती कि भैया एक जैसी रहेगी। एक समय पा लीजिए एक रुपये का भी आया करता था, आज वो पाँच रुपये का है, तो एक समय बाद तो इसकी कीमत बढ़ती है। तो अगर इसकी प्राइस बढ़ेगी तो एक न्यू प्राइस आ जाएगी पी वन। अब एक न्यू प्राइस अगर आपके पास में आ गई तो अब आपके पास में एक नया मार्जिन रिवेन्यू और परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में एक नया मार्जिनल रिवेन्यू आ जाएगा, और दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कहाँ कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट आप कहाँ कर रहे हैं, ई वन पर कर रहे हैं। बोलिए जी क्या बोल रहे हैं। हाँ जी शुभम बोलिए। देखिए तो आपके पास में क्या है, मार्जिनल रिवेन्यू और आपके पास में ये मार्जिनल कॉस्ट।
सर क्या स्क्रीन
बोलो
स्क्रीन चली गई सर।
स्क्रीन, अच्छा एक सेकेंड, हेलो हेलो हेलो, हाँ जी हाँ जी अब ठीक है। तो आप देखें यहाँ पर कि आपके पास में क्या है, मार्जिन रिवेन्यू। जैसे ही प्राइस इंक्रीज होगा तो आपके पास में अब नया मार्जिन रिवेन्यू है और मार्जिनल कॉस्ट कहाँ इक्वल है, यहाँ पर तो नया इक्विलिब्रियम पॉइंट आएगा और नई क्वांटिटी आएगी। अगर प्राइस इसी तरीके से बाजार में बढ़ती चली गई, प्राइस अगर बढ़ता चला गया, मान लो ये पी टू प्राइस हो गया, तो एक आपके पास में परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में अगर प्राइस लेवल ये हो जाएगा तो मार्जिन रेवेन्यू हो जाएगा। ये मार्जिनल कॉस्ट को कहाँ कट कर रहा है, यहाँ कट कर रहा है ई टू, तो एक नई क्वांटिटी आ जाएगी क्यू टू। तो आप क्या देख पा रहे हैं, जैसे जैसे प्राइस इंक्रीज हो रहा है सप्लाई क्वांटिटी आपकी बढ़ती जा रही है। तो यही जो आप पॉइंट यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो आप समझ पा रहे हैं कि आपका इन पॉइंटों को कनेक्ट कर देंगे तो ये एक आपका क्या बन रहा है, एक आपका ये सप्लाई कर्व बन रहा है। प्राइस जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे क्वांटिटी भी आपकी बढ़ती चली जा रही है।
क्योंकि एक नए प्राइस पर इक्विलिब्रियम का नया सेटअप आएगा, क्योंकि नया प्राइस एक नया मार्जिनल रेवेन्यू को रिप्रेजेंट करता है, और जहां मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट इक्वल होता है वही इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है। तो नया प्राइस, नया इक्विलिब्रियम पॉइंट, और इन पॉइंटों को कनेक्ट कर देंगे तो एक शॉर्ट टर्म सप्लाई कर्व आपके पास में आ जाएगा। ये प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम नहीं है, ये क्या मैंने बताया आपको, ये मैंने आपको बताया short term supply curve, short term supply curve. ये क्वेश्चन समझ में आया आपको, क्लियर है? अब मैं लास्ट क्वेश्चन पे चर्चा कर रहा हूं, सबसे आखिरी सवाल, वो ये है प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम। प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम, ठीक है जी, क्लियर है। तो ये क्या है हमारे पास में, ये हमारे पास में है प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम। अब यहां पर हम बात करते हैं प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में। सबसे पहले आपको पता है कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम कहाँ होता है, जैसे कि आपने अभी तक समझा है, कुछ इस तरीके से आपके पास में ये ओरिजिन है, क्वांटिटी है जो कि एक्स एक्सिस पर है, और यही आपका परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में मार्जिनल रेवेन्यू है, और ये आपके पास उसको प्राइस का लेवल ही बोल सकते हैं, और आपका ये वाई एक्सिस है। और बात करते हैं हम यहाँ पर प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम की, तो सबसे पहले तो आप इस बात को समझ जाइएगा कि ये आपके पास में मार्जिनल कॉस्ट है, जहाँ पर दोनों इक्वल होते हैं वही आपका ई पॉइंट होता है। यहाँ से आप एक पॉइंट नीचे ले लीजिए, ये आपका क्वांटिटी इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको सबसे पहला केस का समझा रहा हूँ, मैं आपको पहले केस में समझा रहा हूँ, क्या समझा रहा हूँ मैं आपको, जो है अबनॉर्मल प्रॉफिट या फिर मैं आपको सुपर प्रॉफिट के बारे में बताने जा रहा हूँ। सुपर प्रॉफिट क्या होता है, ठीक है, क्लियर है। तो अब आपके पास ये मार्जिनल रिवेन्यू है। अब यहां पर अगर आप देखेंगे, मैं एक आपका यहां पर बना रहा हूं एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है जी। तो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट आपका यू शेप का होता है, और आपको पता है कि मार्जिनल कॉस्ट तक गिरता है, मार्जिनल कॉस्ट का बढ़ता है। ये क्या हो गया आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है जी। और उसके बाद आपके पास में आप यहां पर बना लीजिए क्या, एवरेज कॉस्ट। एवरेज कॉस्ट और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के बारे में समझ चुके हैं कि एवरेज कॉस्ट इससे ऊपर होता है, तो कुछ इस तरीके से रहेगा, बट यहां तक ये गिरेगा और इसके बाद बढ़ेगा, बट गैप इसके बीच में कम होता चला जाएगा। तो ये क्या आपके पास में हो गया, ये आपके पास में एवरेज कॉस्ट हो गया, ठीक है जी। नहीं तो आप देखें, थोड़ा सा बैक करते हैं, ये देखिए, ये क्या है आपके पास में एवरेज कॉस्ट है। अब बताइए पूरे फर्म का आपका एवरेज कॉस्ट कितना है, पूरे फर्म का एवरेज कॉस्ट कितना है? ये आपका एवरेज कॉस्ट है, पिंक लाइन से बना देता हूं मैं, ये पिंक वाला आपका एवरेज कॉस्ट है। पूरे फर्म का आपका एवरेज कॉस्ट कितना है, ये इक्विलिब्रियम पॉइंट पे जाके देखो, ये आपका एवरेज कॉस्ट का लेवल है ना, ये ये आपका एवरेज कॉस्ट कर्व को टच कर रहा है, मतलब कि हर एक यूनिट पर इतना कॉस्ट आ रहा है और हर एक यूनिट पर कितनी आपकी रेवेन्यू आ रही है। हर एक यूनिट पर रेवेन्यू की बात करें अगर हम, तो ये आपके पास में ये देख रहे हो रेवेन्यू को यहाँ टच कर रहा है, रेवेन्यू कर्व इक्विलिब्रियम पॉइंट पर आपके पास में इक्विलिब्रियम पॉइंट है और यहाँ पर एवरेज कॉस्ट कितना आ रहा है, ये आ रहा है। और इक्विलिब्रियम पॉइंट पर आपके पास में इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है और ये आपका मार्जिनल रेवेन्यू है ना, ये वाला आपका जो सी, जो ग्रीन लाइन है मार्जिनल रेवेन्यू है, तो ये आपके पास में मार्जिनल रेवेन्यू है। अब आप इस बात को जरा समझिएगा कि हर यूनिट का कॉस्ट आपका नीचे है और हर यूनिट का आपका रेवेन्यू ऊपर है, तो ये क्या है, ये प्रॉफिट है या नहीं है? इसी को हम क्या बोलते हैं, ये जो गैप देख रहे हो इसी को हम बोलते हैं क्या, सुपर प्रॉफिट। सुपर प्रॉफिट। मेरी बात समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट? हम्म, क्लियर है जी? कोई डाउट? तो एक बात ध्यान रखिएगा डायग्राम बनाने वक्त में, डायग्राम कैसे बनेगा बड़ा कंफ्यूजन है, तो मैं डायग्राम को दोबारा से सिखा रहा हूँ कैसे बनाना है, ट्रिक बता रहा हूँ डायग्राम बनाने की। आप जनरली बस सबसे पहले तो आप एक काम कर दें, मैं थोड़ा फटाफट बनाऊंगा, आप ये काम तो आप कर सकते हैं, एक आप यहाँ पर ये काम आप पहले कर लीजिए, ये काम आप कर लीजिए पहले मेरे प्यारे, ये काम आप कर लीजिए पहले, ये काम कर सकते हैं, क्लियरिंग पॉइंट है। अब आपको क्या करना होगा, अब आपको बस एक काम और करना है कि आप एवरेज कॉस्ट, दो चीजें बनानी है आपको, एवरेज कॉस्ट और उसके नीचे एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, और आप दोनों मार्जिनल रेवेन्यू से नीचे ही लेके जाना दोनों को। और एक दो बातें ध्यान रखना है कि दोनों को आपको इस ग्रीन लाइन से नीचे से ही लेके जाना है, एक बात की ध्यान रखना है सुपर प्रॉफिट के लिए। दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि मार्जिनल कॉस्ट तो गिराना है, मार्जिनल कॉस्ट के बाद बढ़ाना है दोनों को। और तीसरी बात ये कि इन दोनों के बीच में गैप आपका कम होना चाहिए। तीन बातों का ध्यान रखिए बस, सुपर प्रॉफिट है तो दोनों को इससे नीचे, मार्जिनल कॉस्ट तो गिराना है, उसके बाद बढ़ाना है, और दोनों के बीच गैप धीरे धीरे कम करते रहना है। तो आइए मैं सबसे पहले एवरेज वेरिएबल कॉस्ट बना देता हूँ, ठीक है, या फिर आप एवरेज कॉस्ट बना लीजिए, कोई बात नहीं। आप सबसे पहले एवरेज कॉस्ट बना लीजिए, थोड़ा अलग कलर दिखाते हैं एवरेज कॉस्ट के लिए, इसके नीचे से ये थोड़ा सा गलती क्या हुआ, मैंने यहां तक गिराना है, इसका उठाना है। ये क्या हो गया मेरे पास में, ये average cost, average variable cost बोल दीजिए। अब एवरेज कॉस्ट क्या होगा, उसको भी नीचे तक लेकर आना है।
ये अब आपको क्या करना है, आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट कभी भी देखना, दो चीजों को ध्यान रखना है आपको, किसका, एक ही ग्रीन लाइन का और एक आपके पास में एवरेज वेरिएबल कॉस्ट ये है और ये क्या है आपका एवरेज कॉस्ट है। दो बातों को ध्यान रखना है, एक आपके एवरेज कॉस्ट का ऊपर वाली लाइन का और एक ग्रीन लाइन का, और इक्विलिब्रियम पॉइंट पर एवरेज कॉस्ट ये रहा, ग्रीन लाइन ये रहा, ये क्या आपका सुपर प्रॉफिट है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है। अगर यहाँ पर मैं बात करता हूँ आपके कुछ, अ, लॉसेस, लॉस भी क्रिएट हो जाता है कई बार फर्म को, ऐसी बात नहीं है। कैसे, जरा देखिएगा आप, ये आपके पास में है, ये पॉइंट है, ये क्वांटिटी है, इक्विलिब्रियम पॉइंट का सेटअप है। अब आपको वही दो काम करना है। लॉस कब होगा आपके पास में, सबसे पहले तो आप क्या बना लीजिए, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो हमेशा नीचे ही रहेगा, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। लॉस में क्या करेंगे आप, इसको ऊपर बना दीजिए, ऊपर से निकालेंगे इस लाइन से, ग्रीन लाइन से एवरेज कॉस्ट। अब देखेंगे आप क्या, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पर आप चीजों को ऑब्जर्व कीजिए। इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पर आपका पर यूनिट कॉस्ट कितना आ रहा है, एवरेज कॉस्ट की बात करें पर यूनिट कॉस्ट इतना आ रहा है, और इक्विलिब्रियम पॉइंट पर आपका पर यूनिट रेवेन्यू कितनी आ रही है, एवरेज रेवेन्यू आपकी कितनी आ रही है। तो जो ये वाला सेगमेंट है ना, ये आपका लॉस का सेगमेंट हो जाता है। क्लियर है जी? तो मेरे बात समझिएगा, कभी भी आपको, अ, अ, प्रॉफिट बताना है या फिर आपको बच्चे लॉस बताना है या फिर आपको जो है नो प्रॉफिट, मतलब या फिर आपको नॉर्मल प्रॉफिट बताना है, नॉर्मल प्रॉफिट बताना है आपको, तो दो बातों का ध्यान रखा जाता है। एक आपका जो है, अ, एवरेज रिवेन्यू कर्व जो कि स्ट्रेट लाइन होती है, ठीक है ना, और एक आपका एवरेज कॉस्ट। क्लियर है? इन दो बातों के ऊपर ही चीजें डिपेंड करेंगी। क्लियर है जी? और आपका एक बात ध्यान रखिएगा कि आपका अगर एवरेज रिवेन्यू को अगर आप जो है एवरेज कॉस्ट को अगर आप एवरेज रिवेन्यू से नीचे रखोगे एवरेज कॉस्ट को, तो ये आपका क्या होगा, ये अगर यहाँ पर आपके पास मैं दिखा देता हूँ एवरेज रिवेन्यू और आपके पास में एवरेज कॉस्ट, तो एवरेज कॉस्ट को नीचे रखना, क्लियर है जी, समझे। और लॉस के केस में एवरेज रिवेन्यू को, आ, कम और एवरेज कॉस्ट को आप ऊपर रखना। क्लियर है जी, समझे। तो ऊपर कौन रहेगा आपका, एक तो लाइन आपके पास में ये, आपके ये तो सेम कांस्टेंट लाइन होता है, इसमें क्या करना है आपको प्रॉफिट के केस में कॉस्ट के एवरेज कॉस्ट की लाइन को नीचे रख देना, इसमें एवरेज कॉस्ट की लाइन को इसके ऊपर रख देना। और नॉर्मल प्रॉफिट के अंदर, नॉर्मल प्रॉफिट के अंदर आप एवरेज रिवेन्यू और एवरेज कर्व को कॉस्ट को टेंजेंट कर देना। ये तीन बातें ध्यान रखिएगा। क्लियर है? मैंने क्या करा था देखिएगा, प्रॉफिट के केस में मैंने क्या करा, प्रॉफिट के केस में आप ध्यान रखिएगा, तो मैंने जो ये, आ, सुपर प्रॉफिट के केसेस में मैंने एवरेज कॉस्ट को यहाँ पर क्या करा, देख रहे हैं कि मैंने एवरेज रेवेन्यू से नीचे कट करा है, इससे नीचे ले जाकर के मैंने कट करा है। और मैंने लॉस के केस में क्या करा, देख रहे हैं मैंने कि मैंने इस ग्रीन लाइन से ऊपर बना दिया आपका एवरेज कॉस्ट का। अब जो जनरल एक प्रॉफिट, और आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो ऑलवेज नीचे से ही जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या है, ये ओरिजिन है, ये आपका वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। राइट हैंड साइड में तो दिख भी नहीं रहा सर। हाँ जी देखिए जरा, ये आपके पास में क्या है, ये आपका एक एवरेज रिवेन्यू और ये आपका एक मार्जिनल रिवेन्यू कर्व है। और आपको पता है कि सबसे पहले आप अपना एक इक्विलिब्रियम सेटअप लगाएँ, मार्जिनल कॉस्ट, ठीक है जी, ये आपका इक्विलिब्रियम सेटअप है, क्वांटिटी, यही काम सबसे पहले करते हैं। अब आपको क्या दिखाना है, नॉर्मल प्रॉफिट दिखाना है। तो पहले एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो नीचे से जाता है, किसी में भी लेके जाइए नीचे तक, उठाइए इसको, कोई दिक्कत नहीं है किसी से, ये हमेशा हर से नीचे जाएगा। अब आपको क्या करना है, जब नॉर्मल प्रॉफिट होगा तो ये इसको टच करेगा, दिस वन यहाँ तक, और इसके बाद कुछ ऐसा जाएगा, समझे। और ये पॉइंट जो है ना, यहाँ पर फर्म को क्या हो रहा है, नॉर्मल प्रॉफिट, क्योंकि जो उसका यहाँ पर, जो उसका अगर मैं इस बात, इस क्वांटिटी पर अगर मैं बात करता हूँ तो उसका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी इतना है, सॉरी उसका एवरेज कॉस्ट भी इस पर इतना है, एवरेज कॉस्ट का मतलब पर यूनिट कॉस्ट, और उसका एवरेज रिवेन्यू भी इतनी क्वांटिटी पर इतनी है। तो मतलब कि यहाँ पर उसको नो प्रॉफिट नो लॉस का मतलब है कि उसको जो है नॉर्मल प्रॉफिट होगा। सवाल ये है कि नो प्रॉफिट नो लॉस में नॉर्मल प्रॉफिट क्यों कह रहे हो आप? बेटा कॉस्ट में, में जो है ना चार बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एक एंटरप्रेन्योर अपना प्रॉफिट भी रखता है, रेंट भी रखता है, और आपका जो है वेजेस भी रखता है और इंटरेस्ट भी रखता है। इन सबसे मिलकर के कॉस्ट तैयार होती है। तो जब वो अपना कॉस्ट रिकवर कर रहा है तो वो नॉर्मल प्रॉफिट भी अपना कमा रहा है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? नॉर्मल प्रॉफिट में क्या करना है आपको, ये इंटरसेक्शन पॉइंट जो है यहीं से आपको एवरेज कॉस्ट को निकाल देना है। तो सारी कलाकारी एवरेज कॉस्ट के ऊपर है। नीचे से निकाल दोगे सुपर प्रॉफिट, ऊपर से निकाल दोगे लॉस, और इंटरसेक्शन पॉइंट से निकाल दोगे तो आपके पास है फर्म इक्विलिब्रियम। क्लियर है शुभम जी? हाँ जी बोलिए।
सर इसमें एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का यूज क्या है?
तो बनाई थे।
वो शटडाउन पॉइंट को समझने के लिए बना रहे हैं। जब आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी अगर ऊपर चला जाता है ना, फर्म यहां तक रनिंग करेगी, फर्म यहां तक बिजनेस रन करेगी। जब एवरेज वेरिएबल कॉस्ट अगर इसके ऊपर चला जाएगा हमारा, मतलब दोनों ही ऊपर हो जाएंगे, तो वो सिचुएशन ऐसी होती है कि फर्म जो है शटडाउन कर देता है, अपना व्यवसाय को बंद कर देता है।
अच्छा, हमेशा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट हमेशा नीचे रहेगा।
हाँ, हमेशा नीचे रहेगा। जब शटडाउन पॉइंट बोलेगा डिस्क्राइब करने के लिए, तो आप उसमें ऊपर बना देना एवरेज, दोनों को ऊपर रख देना शटडाउन पॉइंट को, क्योंकि यहां पर इसका मतलब ये है कि यार चलो फिक्स कॉस्ट आज रिकवर नहीं हो रही है, कल रिकवर हो जाएगी, लेकिन जब मैं अपना वेरिएबल कॉस्ट तक रिकवर नहीं कर पा रहा हूं तो फिर फर्म को चला के फायदा नहीं है, फर्म को शटडाउन कर देना चाहिए।
ठीक है। ओके।
जब मैं अपने लेबर के खर्चे नहीं निकाल पा रहा हूँ, रॉ मटेरियल खर्चा नहीं निकाल पा रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं दे पा रहा हूँ, अपना वेरिएबल कॉस्ट तक नहीं कर पा रहा हूँ, तो फर्म को वहां पर शटडाउन करने का डिसीजन लिया जाता है। लेकिन अगर मैं अपने वेरिएबल कॉस्ट को निकाल रहा हूँ तो मैं वेट कर सकता हूँ कि चलो आने वाले टाइम में फिक्स कॉस्ट भी निकल जाएगा। हाँ जी, क्लियर है जी। यहां पर आपका सिलेबस हो जाता है कंप्लीट। ध्यान से सुनिएगा, यहां तक आप सभी बच्चों का जो है सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। पूरे चैप्टर, सारे चैप्टर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में मैंने पूरा कोर्स अपना जो है एग्जाम से 10 दिन 11 दिन पहले मैंने आपके एग्जाम से पहले कंप्लीट कर दिया है। अब इन 10-11 दिनों में हम पहले आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके एग्जाम्स हैं 3 तारीख को, सर 3 को एग्जाम है, हाँ तीनों बना देना है आपने। बताइए, अ, कितने बच्चों के एग्जाम है 3 तारीख को, कमेंट करके बताएं ताकि मैं क्लास उस हिसाब से प्लान कर पाऊं। आज तारीख क्या हो गई है, 30, मतलब 2 को तो आप पूरा क्लासेस तो लोगे नहीं, पढ़ोगे, सबके है तो आप एक दो, दो दिन बचे ना आपके पास में। कोर्स मेरा पूरा कम, तीन को एग्जाम है, दो को भी कुछ बच्चों का पेपर है। तो बच्चे मैं एक काम करता हूँ, आपकी क्लासेस जो है ना तीन तारीख नहीं, आपकी क्लासेस चार तारीख से कंटिन्यू करता हूँ मैं आपकी क्लासेस नौ तारीख तक, ठीक है, चार से नौ तक। तीन को जो आपका एग्जाम है, अपने एग्जाम की प्रिपरेशन आप, आप कर लो, ठीक है। चार तारीख को आकर के मैं क्या पढ़ाऊंगा आप समझिएगा, मैं पेपर डिस्कशन करवाऊंगा आपको, जो पिछला, पिछले साल का पेपर है, तो हर दिन आकर के पेपर डिस्कशन करवाऊंगा। देखिए क्वेश्चन नंबर, पहला क्वेश्चन जो है कितने मार्क्स का होगा, और पहला क्वेश्चन जो है वो आपका पहले यूनिट से आएगा इसी ऑर्डर में। खैर आपका सिलेबस इसी ऑर्डर में आता है जिस टाइप का सिलेबस बना है। यूनिट वन में से पहला क्वेश्चन मिल जाएगा, यूनिट टू में दूसरा क्वेश्चन मिल जाएगा, इतने मार्क्स का आएगा। इसके चॉइस में हमेशा इसमें से क्वेश्चंस रहेंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये बात डिस्कशन मैं कब से करने करूंगा आपका चार तारीख सुबह आपके ठीक, अ, नौ बजे, सवा नौ बजे से, चार तारीख को सुबह सवा नौ बजे अब मैं आपके साथ में मेरी मुलाकात होगी, और चार से लेकर के नौ तक मेरी रेगुलर क्लासेस रहेंगी, और जो जो क्वेश्चंस मैं आपको बताता जाऊंगा वो वो क्वेश्चन तैयार करते चले जाना, और आप सात दिन बहुत सफिशिएंट एक अच्छा स्कोर करने के लिए, ठीक है जी। अभी आपके मार्केट में इतना ही है, परफेक्ट कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन में प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम, ठीक है जी। मोनो मोनोपोली और ओलिगोपोली के फीचर्स नहीं है आपके इसमें, बट उसको, अ, वो पूरा हो गया आपका सिलेबस में। आपका क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के मैं एक सेपरेट फोल्डर बना रहा हूं, जो चालीस क्वेश्चन थे। पहली बात ये, हर, अ, पेपर का भी एक सेपरेट फोल्डर बनाऊंगा, कंटेंट विद उसका वीडियो, कि पेपर वन का ये है, ठीक है। मैं बस आ करके डिस्कशन करूंगा, बाकी आपको एक फोल्डर मिल जाएगा बना हुआ कि पेपर क्वेश्चन और उसका वीडियो, हर क्वेश्चन का। क्लियर है जी? फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में। और बीस तारीख को, बीस तारीख को मैं मैक्रो का सिलेबस स्टार्ट कर दूंगा, बड़ा सिलेबस है, ऑल्टरनेटिव डेज से चला, चलाऊंगा मैं। अब वो आपके ऊपर है कि आप कब उसमें के अंदर आप आएंगे, मैक्रो के अंदर आप कभी भी आए, वो प्रेशर आपके ऊपर जाएगा, चाहे आप एग्जाम से एक दिन पहले आए, वो प्रेशर आपके ऊपर ही जाएगा। मेरे साथ में क्या है कि मैं तो अपना बिल्कुल स्मूथली और स्टार्टिंग से लेके चलूंगा। जो बच्चा एंड में भी, आज के डेट में भी जो बच्चा ज्वाइन कर रहा है, आपके सामने रिजल्ट है कि उसको कोर्सेज सारे के सारे पाँच पाँच दस दस घंटे कर करके उसको देखना पड़ रहा है, तो प्रेशर ऑटोमेटिक स्टूडेंट के ऊपर जाता है। तो ये आपके ऊपर ही प्रेशर जाएगा, फी आपने सेम प्राइस पे करना है। तो बीस तारीख से मैं मैक्रो का सिलेबस स्टार्ट कर दूंगा। एनरोल आपको बीस तारीख से ही करना होगा जब कोर्स आपका लॉन्च हो जाएगा, ठीक है ना। और मैं फर्स्ट क्लासेस आपकी ले लूंगा, नेशनल इनकम से स्टार्ट करेंगे। किससे स्टार्ट करेंगे? नेशनल इनकम, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरा पेपर भरा हुआ होगा आपका मैक्रो का नेशनल इनकम से, ठीक है। मनी है, बैंकिंग है, नेशनल इनकम है, इनकम डिटर्मिनेशन है, बहुत अच्छे से चैप्टर है।
नेशनल इनकम मैं आपको फॉर्मूला बनाना सिखा दूंगा कैसे बनता है, बिल्कुल बेफिक्र रह जाइए, उसमें पक्के पूरे पूरे नंबर हैं आपके। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you ji, thank you so much.